जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों Oppo Reno 8T 1 फरवरी को इंडिया के अंदर लॉन्च हो चुका है और टेंथ ऑफ फरवरी से ये मिलने भी लगा है। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में हम इस मोबाइल का रिव्यू करने वाले हैं, डीप रिव्यू एंड सारे फीचर्स के बारे में आपको जानकारी देंगे। दोस्तों चैनल पर नया सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो भाई वैसे तो इस मोबाइल में बहुत सारे अट्रैक्शन है, लेकिन फर्स्ट अट्रैक्शन आप यहाँ पे इसका बैक डिज़ाइन देख सकते हो। काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम डिज़ाइन यहाँ पे दिया गया है। जैसे ही सनलाइट पड़ती है यहाँ पे कलर चेंजिंग डिज़ाइन आपको मिल जाता है। पीछे का जो डिज़ाइन है पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, स्क्रैचेस वगैरह यहाँ पे ईजिली तरीके से नहीं आएंगे। बैक साइड में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो जो राउंड दिया गया है ये बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगता है। 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर मिलता है जो कि सैमसंग HM6 sensor के साथ में आता है। 2 megapixel depth and 2 megapixel 2 megapixel का माइक्रोस्कोप कैमरा मिल जाता है। राइट साइड में आपको पावर ऑन ऑफ बटन मिल जाता है एंड जो टॉप पोर्शन है इसमें आपको एक्स्ट्रा एक स्पीकर मिल जाता है। लेफ्ट साइड में वॉल्यूम रॉकर्स की एंड जो बॉटम पोर्शन है उसमें एक्स्ट्रा एक और स्पीकर मिलता है, डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलते हैं and type C charging port मिल जाता है। सिम ट्रे आपको नीचे में ही मिलता है। हाइब्रिड सिम स्लॉट है, एक मेमोरी कार्ड यहाँ पे आप रख सकते हो, वन टी बी तक सपोर्ट करता है। U F S two point two storage मिल जाता है। वैसे मोबाइल देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है। ओवरऑल दोस्तों इसका जो डिज़ाइन है यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी थिन डिज़ाइन दिया गया है। सेवन पॉइंट सेवन इसकी थिकनेस है और वेट ओनली 171 ग्राम है। मोबाइल का जो सेकंड अट्रैक्शन है, अगर इसे आप ऑन करोगे तो ही यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो डिस्प्ले काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे 6.7 इंचेस का F H D plus super AMOLED display मिलता है जो कि थ्री डी कर्व डिस्प्ले के साथ में आता है। ये ओवरऑल कर्व डिस्प्ले मिलता है और सेमेट्रिक बेजल दिए हुए हैं। बेजल काफ़ी थिन है, आप यहाँ पे देख सकते हो। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। साथ ही में दोस्तों इस मोबाइल में आपको 950 निट्स पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट भी मिल जाता है। तो यहाँ पे ओवरऑल जो डिस्प्ले है ये काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है एंड कर्व डिस्प्ले मिलता है इस प्राइस सेगमेंट में थर्टी के के अंदर। एंड फ्रंट में दोस्तों 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है जो कि ओमनी विजन OV32C sensor के साथ में आता है। वैसे सेटिंग सेक्शन में जाके आप रिफ्रेश रेट को 120 हर्ट्ज से स्टैंडर्ड रिफ्रेश रेट 60 हर्ट्ज तक ला सकते हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन अवेलेबल हैं। अब बात कर लेते हैं OS की। तो यहाँ पे जैसे ही आप अबाउट सेक्शन में जाते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो कलर OS 13 एंड्रॉयड 13 के साथ में आउट ऑफ द बॉक्स आपको ये मोबाइल मिल जाता है। इस मोबाइल में स्नैपड्रैगन 695 5G processor provide किया गया है जो कि एक सिक्स एन एम प्रोसेसर है। एड्रीनो GPU 619 पे रन करता है। इसके अलावा रैम एक्सपेंशन का सपोर्ट भी मिल जाता है। एट जी बी रैम इसमें इनबिल्ड है और एट जी बी आप वर्चुअल रैम का सपोर्ट ले सकते हैं।
बात करें ब्लोटवेयर की तो इस मोबाइल में कुछ प्री इंस्टॉल्ड ऐप आपको मिल जाते हैं, लेकिन आप चाहो तो इसे ईजिली तरीके से इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल ये ऐप इजीली तरीके से हो जाती है, तो यहाँ पे आप ब्लोटवेयर को भी इंस्टॉल कर पाओगे। कुछ सिस्टम ऐप के बारे में बात करें तो यहाँ पे गेम्स स्पेस जो कि गेम्स नाम से अभी जाना जाता है, यहाँ पे इसका वर्जन आप देख सकते हो, लेटेस्ट वर्जन प्रोवाइड किया गया 4.9 वाला एंड 13.5.4 वर्जन के साथ में आपको फ़ोन मैनेजर ऐप मिल जाती है। तो भाई कलर OS 13 का लेटेस्ट वर्जन आपको मिलता है। नोटिफिकेशन पैनल कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है। Realme UI 4.0 में भी आपको इस तरह का नया वाला नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलता है। लॉन्ग प्रेस अगर आप करते हैं तो यहाँ पे क्रूजल वॉलपेपर का सपोर्ट मिलता है, जिसमें वन टैप पे दोस्तों आप लॉक स्क्रीन पे अपने खुद के वॉलपेपर रख सकते हैं। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे लाइव वॉलपेपर का ऑप्शन भी अवेलेबल है, बट ये सारे ओल्ड ही यहाँ पे मिलते हैं। यहाँ पे स्टैटिक वॉलपेपर है जो कि कुछ नए वाले आपको रेनो के यहाँ पे मिल जाएंगे। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे ऑनलाइन वॉलपेपर का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा मिल जाती है। सेल्फ का ऑप्शन मिलता है होम स्क्रीन पे लॉन्ग टैप करने पे प्लस का आइकॉन आपको टॉप ऊपर में मिलेगा लेफ्ट साइड में, और यहाँ पे जाने के बाद आपको वेरियस ऑप्शंस मिल जाते हैं जिससे वन टैप पे आप होम स्क्रीन पे ला सकते हैं। होम स्क्रीन पे ही अगर आप फोल्डर में जाएंगे तो यहाँ पे इनलार्ज फोल्डर का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, जो कि कलर OS 13 Realme UI 4.0 का नया फीचर है। इसमें दोस्तों आप फोल्डर को इनलार्ज कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों सेल्फ का ऑप्शन मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। इसके अलावा अगर आप लेफ्ट टू राइट स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको गूगल फीड का ऑप्शन मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यूट्यूब वीडियो की कि मैक्स टू मैक्स आपको यहाँ पे कितना सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्वालिटी अबाउट्स एडवांस में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो ten eighty p sixty F P S तक का ऑप्शन ही यहाँ पे आपको मिलता है। एच डी आर का ऑप्शन इस प्रीमियम मोबाइल में आपको नहीं मिलता। तो कुछ इस तरह से क्वालिटी वीडियो आप यहाँ पे देख सकते हैं। वैसे एच डी आर का ऑप्शन अगर ओप्पो इस प्राइस सेगमेंट में देता तो काफ़ी अच्छी बात होती। वॉलपेपर एंड स्टाइल वाले ऑप्शन में आप जाएंगे, जिसे पर्सनलाइजेशन पहले बोला जाता था, यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है। एंड यहाँ पे दोस्तों आपको वेरियस फीचर मिल जाते हैं। मीन्स Realme Oppo की जितने भी प्रीमियम डिवाइस में AOD Customization फीचर रहते हैं, ये सारे ऑप्शंस फीचर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो बिटमोजी का ऑप्शन अवेलेबल है, कैनवास का ऑप्शन अवेलेबल है एंड ड्रॉ करके भी आप यहाँ पे कस्टमाइज AOD बना सकते हो। और भी बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है, ओमोजी का ऑप्शन भी यहाँ पे मिल जाता है। इसके अलावा ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड तीन वॉलपेपर जो कि AOD Customization में आप रख सकते हो, बियर, पेंगुइन एंड फिश, ये तीनों ही वॉलपेपर AOD Customization वाले अवेलेबल यहाँ पे रहते हैं। साथ ही में Realme OnePlus के डिवाइस में इनसाइड वाला जो AOD Customization ऑप्शन है ये भी यहाँ पे अवेलेबल है। एनालॉग क्लॉक, डिजिटल क्लॉक, सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। ओवरऑल जितने भी AOD Customization ऑप्शंस हैं ये सारे यहाँ पे मिल जाते हैं। इसके अलावा वेरियस फिंगरप्रिंट एनिमेशन आप चेंज कर सकते हैं। साथ ही में दोस्तों एज लाइटिंग इफेक्ट का ऑप्शन भी यहाँ पे मिल जाता है।
साउंड एंड सेटिंग में अगर आप जाओगे तो हैप्टिक टोन वाला ऑप्शन भी यहाँ पे मिल जाता है, जिसमें वाइब्रेशन काफ़ी अच्छे तरीके से होता है। कुछ यूनिक फीचर के बारे में बात करें तो एयर जेस्चर का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है, जिसके थ्रू आप फ़ोन को बिना टच किए कॉल रिसीव या फिर कट कर सकते हो। एयर जेस्चर ऑप्शन काफ़ी यूनिक ऑप्शन है एंड आप यहाँ पे इसी एयर जेस्चर के थ्रू स्क्रॉलिंग कर सकते हो, साथ ही में दोस्तों वीडियो को प्ले पॉज कर सकते हो। तो ये काफ़ी यूनिक फीचर है जो कि Reno 8T में आपको मिल जाता है। तो फटाफट से कैमरे के बारे में बात कर लेते हैं। नाइट का ऑप्शन फ्रंट एंड रेयर दोनों ही इसमें मिलता है। साथ ही में दोस्तों वीडियो का ऑप्शन आप देख सकते हो, max to max ten x zoom तक ही आप कर सकते हो। Ten eighty P seven twenty P का ही ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है। एंड फ्रंट कैमरे में भी आपको वीडियोग्राफी के लिए टेन एटी पी सेवन ट्वेंटी का ऑप्शन मिलता है। फ़ोटो के बारे में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों अगेन से max to max six x zoom तक का ही ऑप्शन मिलता है। ये ऐसा क्यों है पता नहीं, मिनिमम टेन एक्स जूम तो यहाँ पे दिया जाना था। यहाँ पे पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पे पोर्ट्रेट में जो फिल्टर है जो कि A I portrait, A I colour portrait filter, ये आपको मिल जाता है और रेयर कैमरे में मिल जाता है एंड फ्रंट कैमरे में भी आपको इसी तरह के ए आई पोर्ट्रेट फिल्टर्स मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अगर आप मोर के ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो slow motion microscope photography के ऑप्शन अवेलेबल है। स्टिकर आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ड्यूल व्यू फोटोग्राफी कर वीडियोग्राफी कर सकते हो, पैनोरमा माइक्रोस्कोप फोटोग्राफी जैसे फीचर्स यहाँ पे मिल जाते हैं। कुछ फ़ोटो यहाँ पे लाइव में हमने लिए, कुछ इस तरह की फ़ोटो यहाँ पे आ जाती है। चलिए फटाफट से कुछ फ़ोटो वीडियो सैंपल भी इस मोबाइल से हमने लिए हैं, वो भी चेकआउट कर लेते हैं। फटाफट से बात कर लेते हैं गेमिंग की। S D six ninety five processor मिलता है, काफ़ी कैपेबल प्रोसेसर है और यहाँ पे हमने इसका फुल गेमिंग टेस्ट भी किया है, वीडियो चैनल पे अवेलेबल है। फटाफट से यहाँ पे हमको बता दें गेम स्पेस का सपोर्ट यहाँ पे मिल जाता है, न्यूली गेम स्पेस यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे दोस्तों आपको वॉइस चेंजिंग वाला ऑप्शन भी मिल जाता है। एक और ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है जो कि गेम फिल्टर का है, बट इसे टैप करने पे यहाँ पे ये लिख के आ रहा है कि भाई ये जो गेम है गेम फिल्टर को सपोर्ट नहीं करता है।
S D six ninety five processor है। फटाफट से यहाँ पे ग्राफिक्स सपोर्ट हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्मूथ के साथ मैक्स टू मैक्स अल्ट्रा का ऑप्शन मिलता है, बैलेंस के साथ अल्ट्रा, एच डी के साथ हाई, एच डी आर का ऑप्शन इसमें नहीं मिलता है। वैसे इस मोबाइल के थ्रू आप फोर्टी एफ पी एस तक गेमिंग कर सकते हो। ड्यूल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट मिलता है, 200 तक वॉल्यूम आप यहाँ पे इंक्रीज कर सकते हैं। साथ ही में थ्री डी कर्व डिस्प्ले का सपोर्ट मिल जाता है। ओवरऑल जो गेमिंग एक्सपीरियंस है काफ़ी ज़्यादा डिसेंट होता है। वैसे दोस्तों ये वाटरप्रूफ रेटिंग के साथ में भी आता है। इस मोबाइल में I P X four rating मिलती है और साथ ही में ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट भी मिलता है। ओवरऑल जो मोबाइल है काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। थ्री डी कर्व डिस्प्ले के साथ में आता है। कर्व डिस्प्ले वाले मोबाइल अगर आपको पसंद है, ओप्पो की ब्रांडिंग पसंद है तो आप इस मोबाइल के साथ जा सकते हो। Eight G B one twenty eight G B variant thirty K के आसपास अवेलेबल है। और भी कोई डाउट क्वेश्चन आपके हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड बुरहानपुर के आसपास अगर आप रहते हैं तो प्रणव एंटरप्राइजेस रूपाली कलेक्शन में मोबाइल ऑनलाइन से कम दाम में अवेलेबल है, चेकआउट जरूर से करिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।